मेक श्योर जितने भी सारे लोग इंटरेस्टेड है वो लोग सात अगस्त दो हज़ार चौबीस तक इस कंपनी में आके ज्वाइन कर लीजिए। महीने के बीस से तेईस हज़ार रुपये पेमेंट लड़के लोग वहाँ पे कमा रहे हैं और ये कोई गलत बात नहीं है। एक सौ दस रुपये प्रति घंटा ओवर टाइम है। एक सप्ताह में एज ए ट्रेनिंग के दौरान आप पूरे तरीके से काम सीख जाते हो, दूसरे सप्ताह से आपको दो घंटे का रोज़ ओवर टाइम मिलता है। बेसिक सैलरी भी बहुत बेहतरीन होने वाला है। इनफैक्ट मैं कुछ फुटेज मंगाया हूँ, आपके साथ में शेयर करूँगा। सबसे पहले यहाँ पे स्क्रीन पे देख रहे हो एकदम neat and clean warehouse है। ये देखिए, यही वेयर हाउस में आपका काम होने वाला है। देखिए ये दूसरा फोटो है, सामने ट्रक लगा हुआ है, ये देख सकते हो। और तीसरा ये फोटो है जो कि एकदम नीट एंड क्लीन कंपनी है। ऐसी कंपनी में काम करने के लिए ट्रस्ट मी बहुत सारे लोग सोचते हैं because उनको काम नहीं मिलता। चलिए रूम का फोटो दिखाता हूँ। यहाँ पे देखिए, मैं ये नहीं कहूँगा कि आपको टाइल्स लगा हुआ रूम मिलेगा, ये रेंटल रूम है तो रूम रेंटल रूम मिलता है। तो यहाँ पे आप लोग ये मत सोचिएगा कि जॉब्स का चार्जेस है, जॉब्स का फीस है। कहीं पे भी आप सेटलमेंट होने जाते हो, just I am sharing only for one example. Suppose आप बिलोंग करते हो लखनऊ से, लखनऊ में आप जाते हो रूम लेने, तो रूम का मालिक कहीं भी पहले महीने का एडवांस पेमेंट लेगी आपसे। जो लोगों को यहाँ पे लगता है कि यहाँ पे मेरा फ्रॉड हो जाएगा, वीडियो को छोड़िए, चैनल को अनसब्सक्राइब कीजिए और छोड़ के चले जाइए, मुझे इससे फ़र्क नहीं पड़ता। लेकिन पॉजिटिव वे के लोग, पॉजिटिव थिंकिंग के लोग, वो ज़रूर सोचेंगे कि हाँ देखना चाहिए। और देखना इसलिए चाहिए क्योंकि देखो रूम का रेंटल अमाउंट रूम का मालिक लेता है, पहले महीने का एक महीने का रूम का रेंट पहले ले लेता है, जो कि पर कैंडिडेट का हज़ार से बारह सौ के बीच में आता है, उससे ज़्यादा नहीं आता। एक हज़ार से बारह सौ रुपये रूम का रेंट आपको पहले महीने का वो एडवांस के तौर पर ले लेगी। हर महीने आपको रूम का रेंट देना होगा। रूम सुपरवाइजर एडजस्ट करवाएगा। ये देखो, ये हज़ार से बारह सौ रुपये वाला रूम है। देखो ऊपर में फ़ैन भी लगा हुआ है, आपको दिख रहा होगा। और ये जो है नीचे चटाई बिछा के आप लोग रह सकते हो। रूम ठीक ठाक है ऑन एन एवरेज। ये देखो ये रूम है, यही रूम है और ये बाहर भी क्लीन है, उतना ये नहीं है, अच्छा जगह पे रूम है। यहाँ पे देख सकते हो ये ऊपर में है करकट रखा हुआ। और वहाँ बेंगलोर में उतना भी ज़्यादा रात में गर्मी नहीं पड़ता, रात में आपको एक चादर लेके सोना पड़ेगा, ठंडा मौसम रहता है, आप लोगों को पता है। यहाँ पे देख सकते हैं अंदर में काम कर रहे हैं, सुपरवाइज़र हैंडल कर रहे हैं, अपना काम देख रहे हैं। ये देखो ये किचन का सेटअप भी मिलता है, आप खाना भी बना सकते हो। Because gas चूल्हे आप पाँच के जी आठ के जी वाला ले सकते हो। अगर एक साथ में पाँच से छः लोग आते हो तो गैस चूल्हे का भी व्यवस्था हम लोग करवाने की कोशिश करेंगे। तो एक जगह से पाँच लोग आते हो, मतलब कि एक जगह से एक गांव से पाँच लोग आते हो तो उनको हम गैस चूल्हा दिलवाने की कोशिश करेंगे, राइट। ये कुछ फुटेज था जो कि हमने आपके साथ में शेयर किया। यही रूम है और यही रूम में आपका टंकी वगैरह सब लगा हुआ है, तो पानी का भी प्रॉब्लम बिल्कुल भी नहीं होने वाला। ये कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट था जो कि आपके ज़रूरत की चीज़ थी, जैसे कि रहने के लिए रूम, रूम बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। कंपनी में एक टाइम का खाना भी मिलता है, खाना का कुछ क्वालिटी इस प्रकार का होगा, बहुत अच्छा खाना मिलता है, एक टाइम खाना मिलता है, चाय मिलता है, जो है बिस्किट मिलता है, स्नैक्स मिलता है, ये सब कुछ मिलेगा। अब चलिए हम टॉपिक के ऊपर आते हैं, वैकेंसी का अपडेट शेयर करते हैं, आपको बताते हैं, ध्यान से समझिएगा इन्फॉर्मेशन जो भी दे रहा हूँ। यहाँ पे देखिए ज्वाइनिंग जो चलेगा दो अगस्त है, तीन अगस्त है, चार और पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस अगस्त, यानी कि दो अगस्त से लेकर के दस अगस्त तक ये रिक्वायरमेंट चलेगा। मतलब कि दस अगस्त से पहले, अगर दस अगस्त को बारह बजे के बाद आप पहुंचते हो तो आपका ज्वाइनिंग नहीं हो पाएगा। ये दस अगस्त तक एक ऐसा स्कीम है, मतलब समझिए कि सात अगस्त तक तो आना ही है आपको। सात अगस्त तक अगर आप आके ज्वाइन करते हो, मेक श्योर ये आपके लिए बहुत अच्छा अपॉर्चुनिटीज़ होगा। सीट बुक कीजिएगा, डायरेक्ट सीट बुक कीजिए और कंपनी में पहुंचिए, आपका इमीडिएटली ज्वाइनिंग हो जाएगा। सो यहाँ पे देखिए, अभी आप ज्वाइनिंग करोगे, जैसे सात अगस्त से पहले ज्वाइनिंग करोगे तो आपको नब्बे दिन काम करोगे तो दीपावली के समय तीन हज़ार रुपये का बी बी डी बोनस मिलेगा। बी बी डी यानी कि बिग बिलियन डे का बोनस मिलता है, तीन हज़ार रुपये मिलेगा नब्बे दिन काम करोगे तो। दस अगस्त से पहले ज्वाइन करोगे तो ही आपको तीन हज़ार का बोनस मिलेगा नब्बे दिन पर दिवाली के टाइम में। जॉब अपॉर्चुनिटीज़ है, ये जो जॉब का लोकेशन है मलूर बेंगलोर में होने वाला है। इनफैक्ट बहुत सारे लोग इंटरेस्टेड थे कि मलूर में काम चाहिए मुझे, बेंगलुरु में काम चाहिए। ये बेंगलुरु का टॉप क्वालिटी का जॉब होने वाला है फ्लिपकार्ट कंपनी में, राइट। तो यहाँ पे देखो सबसे बड़ा एक अपॉर्चुनिटीज ये है कि पैंतालीस साल तक के कैंडिडेट को प्रायोरिटी दी गई है। इनफैक्ट आप स्टेप बाय स्टेप इंफॉर्मेशन समझेंगे ना, सारा कुछ समझ के आप जाएंगे यहाँ से। उसके बाद में आप लोग इमीडिएटली कॉल कर सकते हैं, सीट बुकिंग कर सकते हैं। याद रखिए कि नौकरी जितना भी सारा होता है वो फ्री ऑफ कॉस्ट ही होता है। अगेन यहाँ पे देखिए फ्लिपकार्ट वेयर हाउस लॉजिस्टिक कंपनी है, डेजिग्नेशन में है वेयर हाउस एसोसिएट। अब इसमें देखिए डिफरेंट डिफरेंट क्वालिफाइड पर्सन के लिए डिफरेंट डिफरेंट प्रोफाइल मिल सकता है। इनफैक्ट अगर कोई टेंथ पास है, कोई ट्वेल्थ पास है, कोई ग्रेजुएशन है तो ग्रेजुएशन का अलग लेवल रहेगा। टेंथ पास में जिसके पास में बेसिक इंग्लिश का नॉलेज नहीं है उनको प्रोफाइल मिलेगा, वो मिक्स प्रोफाइल मिलेगा। लेकिन ग्रेजुएशन है, उनको इंग्लिश अच्छा आता है, उनको सीनियर असिस्टेंट का पोस्ट मिलेगा, जिनमें उसमें सुपरवाइजर का एक झलक दिखेगा। तो वही बात है, तो कहीं ना कहीं प्रोफाइल में चेंजेस है। वर्क प्रोफाइल है pickers, packer, sorter, receiver, transporter, putter, loader, unloader. Loader unloader का भी इन केस काम करना पड़ेगा। अब ये नहीं कि हम गए हैं और हम महाराजा की तरह दूसरों को काम कहेंगे करने के लिए और हम लोडर अनलोडर का काम नहीं करेंगे, ये तो निगेटिविटीज थॉट हो गया। हमने क्या बोला, ग्रेजुएशन वाले के लिए टर्म एंड कंडीशंस थोड़ा सा अलग है, क्योंकि ग्रेजुएशन वाले पढ़े लिखे लोग होते हैं, उनके पास में बेसिक इंग्लिश का नॉलेज होता है, इनफैक्ट वो आराम से काम कर सकते हैं। ओके, सो यहाँ पे देखिए इसमें नौ घंटे का काम है और महीने में छब्बीस दिन का काम है, तो नौ घंटे और छब्बीस दिन काम करना वेल ज़्यादा कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाला। तो नौ घंटे और छब्बीस दिन का काम है। इसमें लोकेशन इसका मालूर बेंगलोर कर्नाटका में होने वाला है। तो मालूर बेंगलोर कर्नाटका में होने वाला है। सब कुछ बताएंगे कैसे आना है, क्या आना है, नहीं आना है। ओके, वन थाउजेंड वैकेंसी है। मेल फीमेल बहुत कैंडिडेट का यहाँ पे रिक्रूटमेंट रहेगा। मेल फीमेल बहुत कैंडिडेट का यहाँ पे हायरिंग रहेगा। अगर लड़की लोग हैं तो ये भी चांसेस आपके लिए अच्छा होगा कि आप भी आके ज्वाइन कर सकते हैं। एज लिमिटेशन मिनिमम अठारह है, मैक्सिमम पैंतालीस इयर्स है। तो अठारह से पैंतालीस साल तक के बीच के कैंडिडेट आएंगे। तो पैंतालीस साल तक के कैंडिडेट को इसमें चालीस तक तो था, लेकिन हमने कुछ बात करके डिस्कशन करके पैंतालीस तक करवा दिया। ये बेस्ट होगा आपके लिए कि पैंतालीस तक के कैंडिडेट इसमें काम कर सकेंगे। राइट now पैंतालीस साल तक के कैंडिडेट कंपनी में चलेंगे, सिर्फ काम करने में सही होने चाहिए। क्वालिफिकेशंस है, टेंथ है, ट्वेल्थ है, ग्रेजुएशन है। राइट now मैंने पहले इसके बारे में खुद बोल दिया कि सब कोई चलेंगे। अगर कोई बारहवीं ग्रेजुएशन है और उसे इंग्लिश पढ़ने लिखने आता है तो उसे सीनियर असिस्टेंट का पोस्ट मिलेगा। इसमें लोडिंग अनलोडिंग आपको नहीं करना है। राइट now जो ग्रेजुएशन किए हैं उनके लिए बेस्ट अपॉर्चुनिटीज़ है और इंग्लिश का तो नॉलेज होना चाहिए। ओके, सो यहाँ पे जॉब लोकेशन मलूर बेंगलुरु में है। देखिए, अगर कोई बिहार, झारखंड, उत्तर प्रदेश या फिर कहीं से भी आता है तो उनको S M V T railway station का नाम है S M V T Bengaluru, तो यहाँ का टिकट करना होगा पहले, या फिर आपको यशवंतपुर का मिलता है तो यशवंतपुर का भी आप लोग कर सकते हैं। तो अगर आप S M V T Bengaluru का टिकट करते हो तो S M V T Bengaluru का टिकट करने के बाद में आप लोग को लोकल ट्रेन वहां से पकड़ के आना है मालूर। लोकल ट्रेन पकड़ के मालूर आओगे तो वहां से सुपरवाइजर आपको पिक वगैरह कर लेंगे और सुपरवाइजर आपको डायरेक्शन देंगे, उस तरीके से आपको आगे के प्रोसेस को फॉलो करना है। सो यहाँ पे देखिए रेलवे स्टेशन का नाम मैंने बता दिया कि मलूर बेंगलुरु मलूर में है, मलूर आना है, एस एम वी टी से मलूर आना है। ओके, सो सैलरी का स्ट्रक्चर अगर देखा जाए तो तेरह हज़ार अट्ठासी रुपये बेसिक है। ये आपके ऑफर लेटर में मेंशन रहेगा। अब वहाँ पे घबराने की बात नहीं कि हमको बोला गया है इतना इतना पेमेंट और इतना, देखो ऑफर लेटर में इतना कम मेंशन इसलिए रहता है कि पी एफ वगैरह कंपनी का भी करता है तो करता है तो एम्प्लॉय का करता है, कंपनी भी उसमें स्पेंड करती है, तो इसलिए बेसिक सैलरी कम देती है कंपनी, प्लस में बोनस टोनस जोड़ के बहुत ज़्यादा बना देती है। तो यहाँ पे तेरह हज़ार अट्ठासी रुपये आपका रहता है बेसिक। टोटल अगर काउंट की जाए तो छह सौ एडवांस बोनस है, पाँच सौ अटेंडेंस बोनस है, एक हज़ार लीव इनहेंसमेंट है, एक सौ बीस रुपये नाइट अलाउंस है जो कि तेरह दिन आपको मिलेगा। टोटल पेमेंट सोलह हज़ार पाँच सौ रुपये बनेगा नौ घंटे और छब्बीस दिन काम का। ओवर टाइम एक सौ दस रुपये प्रति घंटा है, दो घंटा आपको ओवर टाइम मिलता है आफ्टर वन वीक। और इसमें ये चीज़ों का एक्सक्यूज़ आपको करने की कोई आवश्यकता नहीं है, because क्योंकि यहाँ पे आफ्टर then one week एक सप्ताह के बाद ही आपको यहाँ पे ओवर टाइम मिलना चालू हो जाता है, जिससे आपको प्रॉब्लम तो क्रिएट होते ही नहीं है। तो एक सप्ताह के बाद से ही यहाँ पे ओवर टाइम देखने को मिलेगा। और यहाँ पे टोटल अर्निंग है जो कि वहाँ कंपनी से ही मेंशन है, बीस हज़ार से तेईस हज़ार रुपये तक आप कमा सकते हैं। लोग थंबनेल देखेंगे और कहेंगे कि हमने तेईस हज़ार रुपये थंबनेल पे देखा और यहाँ पे कमाई कितना। देखो एक राउंड फिगर में देखा जाए तो साढ़े सोलह हज़ार इन हैंड सिर्फ और सिर्फ नौ घंटे और छब्बीस दिन काम का है। कम अमाउंट नहीं होता। ऑन ड्यूटी फूडिंग फ्री दे रही है कंपनी, चाय दे रही है, बिस्किट दे रही है, सब कुछ दे रही है, ऑन ड्यूटी फूड भी दे रही है फ्री में। तो ये कहीं ना कहीं एक्सक्यूज़ करने वाली बात नहीं है। और रूम का कितना पैसा लगता है भाई, हज़ार से बारह सौ रुपये शेयरिंग बेसिस में रूम मिल रहा है, तो आपको लग रहा है कि हाँ ये नौकरी के लिए पैसा ले रहा है। आपको पता है बेंगलुरु में कुछ प्लेसमेंट एजेंसी है, छोटे छोटे नौकरी के लिए आपसे तो इस तरीके से निचोड़ लेंगे, ऐंठ लेंगे ना, कुछ कहने के लायक नहीं। चार चार हज़ार रुपये रजिस्ट्रेशन चार्ज लेते, लेकिन रिकॉर्ड है कि Find Jobs Vacancy ने आज तक एक रुपया लिया होगा? बिल्कुल भी नहीं। हम सिर्फ वैकेंसी का एडवर्टीजमेंट शेयर करते हैं और जो हमारे पास में इन्फॉर्मेशन आता है ना वही हम आपके साथ में शेयर करने की कोशिश करते हैं। और ये खुद का प्रोजेक्ट है ये मेरा, क्योंकि इस प्रोजेक्ट को मैंने लिया है और तीन बार हमने कंपनी से मीटिंग किया है, कंपनी के सुपरवाइजर से तीन बार गूगल मीट पे मीटिंग हुआ है। उसके बाद में हमने रूम का फोटो मंगाया, कैंडिडेट वहां पे काम कर रहे हैं, वेयर हाउस का फोटो मंगाया, उसके बाद हम आपको सजेस्ट किया। और मैं खुद आने वाला हूं, मैं खुद आ, हो सकता है तो सात तारीख तक मैं खुद पहुंचूंगा बेंगलुरु में ये कंपनी में ज्वाइनिंग करवाने के लिए, क्योंकि एक हज़ार का वैकेंसी है। तो ट्रस्ट मी, आप लोग को निकलना है पहले निकल जाइए, क्योंकि दिक्कत नहीं होने वाला। मैं तो आऊँगा ही आऊँगा, मैं बात कर रहा हूँ इस चीज़ों के ऊपर। तो जस्ट आज इकतीस से आज वीडियो पब्लिक हो रहा है, सीट कंफर्म कीजिए। कैसे सीट कंफर्म करना है वो बताते हैं आगे। टोटल बीस से तेईस हज़ार रुपये तक, किसी महीने उन्नीस, किसी महीने बीस, किसी महीने इक्कीस, ऐसे करके कमाई होगा, अठारह तक भी कमाई होगा। तो ये चीज़ें एक ये नहीं है एस्टिमेटेड कि तेईस हज़ार ही मेरा कमाई होगा, कम बेसी होता रहता है। ऑन ड्यूटी फूड है, चाय है, स्नैक्स है, ये सब फ्री है। Room not from company side, supervisor help, rent pay candidate. अब यहाँ पे कोई भी एक्सक्यूज़ नहीं चलेगा। सर मेरे पास पैसे नहीं है, सर रूम दिलवा दीजिए आप, मैं कर लूँगा, या फिर मैं आ, सर मेरे को रूम दे दीजिए, सैलरी से पैसा कट कर लीजिए। ये फ्लिपकार्ट कंपनी में नहीं होता। बाकी की दूसरे कंपनी में होता है कि रूम कंपनी दे देती है और सुपर सैलरी से पैसा कट करती है, लेकिन फ्लिपकार्ट जितना भी आपका पेमेंट बनता है वो आपके बैंक अकाउंट में क्रेडिट करवाती है। तो यहाँ पे रूम के बारे में मैं एक बार भी कुछ भी कमिटमेंट नहीं कर सकता। रूम यहाँ पे आपको बता दूँ साफ और सुथरी भाषा में, तो यहाँ पे रूम जो है आपको खुद से पैसे दे करके लेने पड़ेंगे। आप अपने गांव मोहल्ले में ही चले जाओ, अगर रूम रेंट लेते हो तो पहले एडवांस लेता है उसके बाद देता है। तो वहाँ पे हज़ार से बारह सौ रुपये देने में क्यों कलेजा निकल जाता है, क्यों जान निकल जाता है? क्योंकि वहाँ पे आपको स्टेबल होने की ज़रूरत है। आप स्टेबल हो जाओ फिर काम करो, हज़ार बारह सौ रुपये देखते हो और वो सैलरी जो अठारह बीस हज़ार आने वाला है उसको नहीं देखते क्या? वो चीज़ों को भी देखना ज़रूरी है, क्योंकि आप वहाँ पर काम करने गए हो। अब कुछ लोग सोचेंगे कि ये इतना सफाई क्यों दे रहा है बंदा, मैं एक चमन्नी किसी से लिया क्या? अभी तक नहीं लिया।
एक रुपये लूँगा भी नहीं। वो पैसा जो है ना वो आप जाके कंपनी में जो सुपरवाइजर है उसको दोगे, वो रूम आपको देगा एक महीने तक। और वो चाहो तो लिखवा के ले लो कि मैं एक महीने का एडवांस पेमेंट दे रहा हूँ रूम का, है ना। मैं झूठ बोलूँगा ही क्यों, मेरे को क्या प्रॉफिट है झूठ बोलने से, है कि नहीं। मेरा कैंडिडेट मेरे ऊपर विश्वास करता है तभी तो मुझे वॉच करता है, और मैं अपने तरफ से पूरा कोशिश, मैं खुद पहुंच रहा हूं ना इस कंपनी में ज्वाइनिंग करवाने के लिए, इसलिए। तो यहाँ पे देखो जो है ये शिफ्ट जो है flexible to work in rotational shift, day night सब कुछ चलेंगे। एंड यहाँ पे देखिए अब हम कौन जो आते हैं मेनली टॉपिक पे आते हैं। देखिए यहाँ पे जो है अगर आप लोग आना चाहते हैं, आप लोग सीट कंफर्म करना चाहते हैं तो ये सात अगस्त से पहले आ जाइए। सात अगस्त तक हो सकता है हम पाँच छः अगस्त या फिर सात अगस्त को हम पहुँचे, उससे पहले आके आप लोग ज्वाइन कीजिए। क्योंकि देखिए मैं नहीं हूँ नो प्रॉब्लम, क्योंकि वहाँ पे सुपरवाइज़र है, वहाँ पे सुपरवाइज़र है, सुपरवाइज़र वहाँ पे आपका जो है अभिषेक सर सुपरवाइज़र है, फिर वहाँ पे अभी आयुष सर भी आ जाएंगे सुपरवाइज़र, तो कोई भी दिक्कत नहीं, पहले से ही अकोमोडेशन मैनेजमेंट है। आप वहाँ पे काम कीजिए, एक्सक्यूज़ करने से नहीं होता। आप अगर फ्रेशर्स हैं ना, दो से तीन दिन काम भी हार्ड लगेंगे, लेकिन ये सोचिए कि ये आज मैं कर लिया हूँ, कल मैं आखिरी दिन करूँगा, परसों मैं आखिरी दिन करूँगा, ऐसे करते करते महीने गुजर जाएंगे। आप काम करोगे तो पैसे भी कमाओगे। मेरे कहने का कॉन्सेप्ट सिंपल है, पॉजिटिव थिंकिंग के लोग जो है ना, पॉजिटिव माइंड के लोग हैं। अब मत एक्सक्यूज़ करो। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जो भी है हमने व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक दिया है, आप उस व्हाट्सएप ग्रुप पे ज्वाइन हो जाओ। एंड वेल हमने कॉन्टैक्ट नंबर भी दे दिया है, आप उस कॉन्टैक्ट नंबर पे कॉल भी कर सकते हो और पूछना, सीधा बोलना, ज़्यादा कुछ कमिटमेंट करने की ज़रूरत नहीं, सीधा बोलना कि सर मुझे मलूर बैंगलोर के लिए सीट कंफर्म करना है। डायरेक्ट आप लोग एस एम वी टी का टिकट कराइए और डायरेक्ट भेजिए, आपको टिकट कंफर्मेशन फॉर्म मिलेगा। अब ये टिकट कंफर्मेशन फॉर्म जो है कंपनी के तरफ से भेजा गया है, आपको उसमें टिकट अपलोड करना इंपॉर्टेंट है। जब तक आप टिकट अपलोड नहीं करोगे तब तक आपका वहाँ पे ऑनबोर्डिंग नहीं होगा, क्योंकि ये ज़रूरी है, क्योंकि कंपनी माइग्रेंट कैंडिडेट खोज रही है। माइग्रेंट मतलब बिहार झारखंड के ही कैंडिडेट को खोज रही है, बिहार झारखंड यू पी, मतलब बैंगलोर के लोकल कैंडिडेट को ये ज़्यादातर प्रायोरिटी नहीं देते। बैंगलोर छोड़ के किसी भी राज्य का कैंडिडेट है वो तो ट्रेन का टिकट करके आएगा, तो ट्रेन का टिकट करके आएगा तो वो एस एम वी टी का टिकट करके आएगा। एस एम वी टी का टिकट उनको अपलोड करना होगा टिकट कंफर्मेशन फॉर्म में। जस्ट कि वो टिकट कंफर्मेशन फॉर्म में टिकट अपलोड करेंगे उसके बाद में उनका प्रोसेस फॉलो किया जाएगा। राइट now मैं एक बात बताता हूँ, जॉब्स टोटली फ्री होते हैं। देखो वहाँ पे तीन चार वेंडर ऑलरेडी काम करते हैं। अब तीन चार वेंडर काम करते हैं, सभी का पेरोलिंग अलग होगा, सभी का सिस्टम्स अलग होगा, लेकिन I think मुझे उससे कोई भी मतलब नहीं है। एडिगो क्या देखती है ये इंपॉर्टेंट बात है। सो वेल मिलते हैं कोई नई रिक्रूटमेंट के साथ में। डिस्क्रिप्शन में शादाब सर का नंबर होगा, अमन सर का नंबर होगा और एक व्हाट्सएप ग्रुप भी है, वो भी ज्वाइन कर लीजिएगा, बेहतर होगा। So thank you so much everybody for watching this videos.